सास्टेक आल, वेलकूम टो ब्लियोगड़ावर्सीज, मैं हूँ चितेंदर सिंग UK टूरिस्ट वीजा में आपको पता है कि जब UK रिफ्यूज करता है तो एक प्रोपर रीजन देखे आपको रिफ्यूज करता है और जब वे रिफ्यूज देता है तो रिफ्यूज लेटर में हर एक रिजन लिखा होता है हमारे पास एक ऐसा रिफ्यूज लेटर है जिसमें कुछ ऐसी गलतिया है कि जो नॉर्मली नहीं होनी चाहिए वीजा आफसर की तरफ से और हम आरे पास जो ये अप्लिकेशन आई है ये पी एपी के लिए आई है इनका रिफ्यूज हुआ है और हमारे पास प्री एक्शन प्रोटोकॉल के लिए आई है हम इसका प्री एक्शन प्रोटोकॉल करने जा रहे हैं अपलाई वीडियो शेयर करने का परपस ऐसा है क्योंकि जो इन्होंने गलतियां वीजा ओफसर ने इस फाइल में की हुई है चेक करते हुए ऐसी गलती आप किसी के साथ हुई है तो आप प्री एक्शन प्रोटोकॉल जरूर डाले क्योंकि वीजा निकलने के आपके चांस पूरे हो जाएंगे उस केस में क्योंकि visa officer ने जो गलती इनकी file में की है ऐसी गलती कहीं की file में होती है हमने पहले भी कुछ ऐसे reason देखे थी ऐसी चीज़े देखी थी जहाँ पे visa officer ने गलतियां करी थी और pre-action protocol में वो file जो है वो हमने करी और उसके बाद visa भी निकले और इनकी case में क्या गलती हुई है इन्होंने जो अपना visa apply किया था वो tourist category में apply किया था बट visa officer ने लिखा कि आप business meeting के लिए जा रहे है और हमने जब इनका application form पूरा देखा वहाँ पे कहीं पे भी business meeting के बारे में mention ही नहीं है तो visa गर जो result है वो तो application form के recording होता है कि हम किस category में apply कर रहे है इनका visa apply होता है tourist category में और visa officer ये कह के refuse कर रहे है कि आप business meeting में जा रहे है तो ये कहीं न कहीं एक बड़ा blunder है बड़ा एक mistake है जो visa officer ने की है तो ऐसे case में pre-action protocol जरूर जाना चाहिए और second देखिए एक और बड़ी mistake है इसमें क्या है कि इन्होंने जो account number के ending के चार number दिये है वो चारो number इनके account की नहीं है वो भी किसी और के account के उठाके visa officer ने डाल दिया है means visa officer ने file इनकी नहीं चेक करी visa officer ने file ही किसी और की चेक करके refusal इनको दे दिया है तो ऐसी mistake UK में हो रही है और UK की immigration कर रही है बड़ एक चीज खासियत है UK की immigration में एडलिस नोंने लिखके तो दिया यदि वो लिखके ना देते तो कैसे पता चलता की mistake कहां पे है filing में mistake थी या फिर visa officer में ऐसी mistake की है यदि ये visa officer की mistake है तो हम इसे pre-action protocol में डालेंगे इसे P.A.P. में डालेंगे और इनको हम जो है UK embassy को चैलेंज किया जाएगा और इसमें result भी निकलेगा क्योंकि ये चीज हमेशा देखने को मिली है UK में की जब visa officer आपकी file assess करने में गलतिया करता है तो हम उसे pre-action protocol में डाल के visa ले सकते है ये आपको याद रखना होगा यदि आपके साथ भी ऐसा हुआ है और आपकी file जो चैक होने में गलती हुई और उसके बाद आपके refusal letter में इस तरह के reason आए हुए है तो आप pre-action protocol के लिए जरूर जाए प्री-action protocol के लिए जरूर अपलाई करे एटलिस ये चीज अच्छी है UK में जो लिखके देते हैं बट ऐसी काफी countries हैं जिन में refusal आते हैं बट वो लिखके नहीं देते केरणा में बहुत refusal आते हैं लोगों के लेकिन वो लिखके नहीं देते की reason क्या था Changan में बहुत refusal आते हैं बट लिखके नहीं देतें गिért Hansame, कि वर्ड़ कब के डाइम lya ने जो refusal ओटो रिफूजल थे वो सारे के सारे Aeeee ser액 हीわ घ़ especially मनें आ रहा ता कि जो जसे कैट़गरी में अपलाई कर रहा था जो पहले travel थे अस्रेलिया में वो भी refuse किये गए तो ऐसी mistake होती है कई बार visa officer से तो UK मैसे आपके साथ हुआ है और आपके हाथ में refusal letter और आपको लगता है कि वो pre-action protocol के लिए जाना चाहिए तो जरूर definitely pre-action protocol के लिए जाओ लेकिन एक याद रखे कि pre-action protocol आपको refusal के within three month आपको डालना पड़ेगा otherwise आपका वो accept नहीं होगा याद रखे इस चीज के लिए otherwise आपको इस चीज के लिए problem होती है आपके साथ ऐसा हुआ है तो आप pre-action protocol के लिए जाना चाहते है तो हमारी टीम से contact करके अपना P.A.P. apply करें हमें सिर्फ आपका एक application form और refusal letter चाहिए application form और refusal letter से हमें clear हो जाएगा कि visa option ने गलती की है या नहीं और यदि वैसी गलती हुई है तो उस case में आप apply ना करें आप सिर्फ pre-action protocol के लिए जाए तो उमीद है ये information आपके काम के होगी information अच्छी लगी है तो इस चैनल को like and share जरूर कर दे और चैनल subscribe नहीं किया तो please subscribe जरूर कर दे तो मिलते हैं फिर एक next video में नई information के साथ अब तक के लिए साथ शर्याका